सो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में। दोस्तों मैं गोविंद जायसवाल। दोस्तों आज हम यहां पर बात करने वाले हैं कि अगर आप YouTube पे शॉर्ट्स वीडियो बनाते हैं और शॉर्ट्स वीडियो में जो म्यूजिक यूज करते हैं उस पर कॉपीराइट स्ट्राइक या कॉपीराइट क्लेम आएगा या नहीं आएगा, इसके बारे में। दोस्तों यहाँ पर मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि अगर आप YouTube application से ही अपने जो YouTube short video है उसको शूट करते हैं और उसमें जो म्यूजिक्स हैं उसका यूज करते हैं तो यहाँ पर इस पर कॉपीराइट क्लेम या कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आएगा। लेकिन अगर आप बाहर से वीडियो को शूट करते हैं और बाहर से वीडियो को शूट करने के बाद में बाहर से डाउनलोड कर कर म्यूजिक को उसमें लगाते हैं और उसके बाद में आप YouTube shorts video को अपलोड करते हैं तो यहाँ पर कॉपीराइट स्ट्राइक या कॉपीराइट क्लेम आ सकता है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप दूसरे कंपनी की म्यूजिक को यहाँ पर आप लेते हैं तो वो आप पर क्लेम या कॉपीराइट स्ट्राइक दे सकता है। अब यहाँ पर मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि ये जो शॉर्ट्स वीडियो होते हैं ये 30 सेकंड से पहले का होते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि आपको एक पॉलिसी के बारे में पता होगा यूट्यूब के कि अगर 30 सेकंड के पहले का अगर आप म्यूजिक डाउनलोड कर कर आप यूज कर लेते हैं तो आप में कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आता है, लगभग नहीं आता है, कभी-कभी क्लेम कर दिया जाता है। तो यहाँ पर क्या है कि अगर आप बाहर से कोई म्यूजिक यूज करते हैं तो वहाँ पर जो कॉपीराइट स्ट्राइक या कॉपीराइट क्लेम की चांसेस है वो कम है। लेकिन यहाँ पर मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि अगर आप अच्छे से अपने चैनल पर काम करना चाहते हैं तो आपको यूट्यूब एप्लीकेशन में शॉर्ट्स वीडियो बनाते समय जितने भी म्यूजिक मिलें उन्हीं में से आप यूज कीजिए, बाहर से म्यूजिक को मत यूज कीजिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों यदि आप नए हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर प्रेस कर लीजिए बेल आइकन को, जिससे कि आपको नए वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो दोस्तों बस यहीं पर दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।